जैसे जैसे टाइम बीतता जा रहा है और मेरी सपनों की बगिया की तरफ़ और एक कदम आगे बढ़ता ही जा रहा है। Hello everyone, welcome back to my channel जिसका नाम है Happy Garden and Vlogs और मैं हूँ आपकी गार्डनर फ्रेंड लोपा। तो जैसे कि आपको पता है कि मेरी सपनों की बगिया मेरे फ्रंट गार्डन में ही रेडी हो रहा है। तो यहाँ पर जो मेरी जो रोड था, यहाँ पर देखिए जो गेट है ये अंदर की तरफ़ जाता है गेट, यहाँ से एंटर करते हैं हम लोग। तो यहाँ पर मैंने कुछ गमले अरेंज करके रख ली हूँ और यहाँ पर जो छोटे-छोटे गमले सामने की तरफ रख ली हूँ और अंदर की तरफ मिट्टी है तो बड़े-बड़े पेड़ मैंने, बड़े-बड़े पेड़ मतलब यहाँ पर एक बेलपत्र का पेड़ है और एक अनार का है और एक चांदनी का भी पेड़ है। और उसी के सामने मैंने मेरे जो कंस्ट्रक्शन के लिए जो चिप्स आया था आया था मैं उसी साइड साइड में इस मतलब साइड साइड में डाल लिया, तो उसी के ऊपर मैंने गमले को ऐसे अरेंज करके रख लिया। तो देखिए कुछ इस तरह का दिख रहा है। तो थोड़ा थोड़ा करके काम मैं रोज़ रोज़ ऐसे करती जा रही हूँ। ये है सिंगोनियम, दो वेराइटी का है मेरे पास। यहाँ पर पिंक वाला भी है लेकिन मेरे बालकोनी गार्डन में है। यहाँ पर ग्रीन वाला है और सफ़ेद वाला भी है। और यहाँ पर अंदर की तरफ ड्रेसिना है और सामने और भी बहुत सारे पेड़ पौधे हैं। और ये मैं टाइल से जो बनाई थी गमला, उसके अंदर एक ब्रह्म कमल का पौधा है। और यहाँ पर देखिए कैसे मैं जो चिप्स है तो उसको मैं ऐसे सजा ली हूँ, बॉर्डर का मतलब ऐसे साइड साइड में बॉर्डर जैसे बना ली हूँ। और यह है नाग चंपा का पौधा, इसको मैं सेट नहीं की हूँ, बस ऐसे ही रख ली हूँ। तो यह है जैसे आपको पता है था कि यहाँ पर एक टैप है, तो ये टैप से सीधा रोड की तरफ एक मैंने कंक्रीट से मतलब पक्की रोड बना ली। तो उसका दोनों साइड में मैंने जो चिप्स था तो उसको जैसे बॉर्डर जैसा एक दोनों साइड में मैंने दे दिया। और उस चिप्स के ऊपर देखिए तो चिप्स डालने से दोस्तों थोड़ा सा लुक थोड़ा सा चेंज हो गया। और उसी के ऊपर मैंने छोटे-छोटे गमले रख लिए। और यहाँ पर उसी साइड में थोड़ा सा मिट्टी का जो पोर्शन आपको दिख रहा है तो वहाँ पर मैंने एक गुड़हल का, सफ़ेद कलर का गुड़हल था, गमले में मैं लगाई थी, उसको मैं नीचे लगा ली हूँ ताकि वो अच्छे से ग्रो करेगा। और यहाँ पर और भी जो मिट्टी आपको दिख रहा है, जो बड़े-बड़े पेड़ हैं उसके साइड साइड में मैं कुछ ऐसे प्लांट्स रख लूँगी जो छाँव में भी अच्छे से चल जाएगा। तो देखिए कुएँ के चारों तरफ भी मैंने चिप्स से ऐसे लाइनिंग जैसे बना लिया है और उसके ऊपर छोटे-छोटे मटकियों में कुछ प्लांट्स मैंने रख लिया। और ये है जो सफ़ेद कलर का गुड़हल, उसको मैं इस, इस तरह से लगा ली हूँ। और उसी के पास है जो टैप के पास, जो पानी का टैप है, उसी के पास एक चंदन का पेड़ है छोटा सा। और उसके साइड में भी मैंने क्या किया, जब खुदाई हुआ ना, जो रो, जो रोड बना था उस साइड साइड में मैं रेल लिली कुछ लगा मतलब लगाई थी, तो वो फ्लावरिंग भी हो रहा था, तो उसको मैं उखाड़ के यहाँ पर देखिए ऐसे हाफ सर्कल जैसा यहाँ पर ऐसे बना ली हूँ, तो उसी के साइड साइड में मैंने रेन लिली का बॉल भी लगा लिया है। ये कुछ दिन में शायद दस पंद्रह दिन में ये भी फ्लावरिंग करने लगेगा। तो कुछ इस तरह का दिख रहा है। और ऐसे टैप के सीधा से ऐसे जो पक्का रोड जाता है, वो जो हमारे ऊपर की तरफ जो रोड जा रहा है मतलब जाता है, तो उसी के साथ में ये कनेक्ट हो गया। और यहाँ पर भी मुझे बहुत सारे मिट्टी का जगह मिल गया। यहाँ पर भी मैं कुछ जहाँ जहाँ मिट्टी दिख रहा है ना, तो वहाँ पर थोड़े से बड़े बड़े पेड़ में लगा लूँगी। बड़े बड़े मतलब जैसे गुड़हल का हाइट का जो जिस तरह का प्लांट्स होते हैं, तो उसी टाइप का प्लांट्स में लगा लूँगी। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक ब्रह्म कमल का पौधा है और एक यह इधर उधर भी ये बिखरे पड़े हैं, काम में तोड़ फोड़ हो गया है तो इस तरह से ख़राब होने लगा है। तो आ, मतलब ये जो कुएं के पास वाला जो सामने वाला जो गार्डन था, जैसे गेट से एंटर करते हैं ना बाहर से, तो उसी के पास आ, कुछ जगह में आज ऐसे इस तरह से मैंने अरेंज कर लिया है। यहाँ पर और भी टाइल्स लगेगा तो उसको थोड़ा सा शायद हटाना पड़ सकता है। और यहाँ पर भी आप लोगों को दिख रहा है, ये सामने वाला ये जो दिख रहा है, यहाँ पर कुछ भी मैंने नहीं किया है। इस साइड में मैं फिर जो चिप्स है मेरे पास, जो मेटल है, तो उसको मैं डाल लूँगी। और यहाँ पर जो अपराजिता है उसको भी मुझे अच्छे से रेडी करना है। ये बिखर गया है इधर उधर, उसको भी कुछ सहारा देना भी है। इस साइड साइड में जो दिख रहा है तो उसी साइड में मैं यहाँ पर जो छोटे छोटे पत्थर मतलब जो चिप्स है ना, उसको मैं डाल लूँगी और थोड़ा थोड़ा बालू भी डाल लूँगी। तो छोटे छोटे गमले उस साइड साइड में रख लूँगी। फिर जो मिट्टी का जो पोर्शन दिख रहा है तो उस साइड में पेड़ पौधे जो है कुछ दे, देखती हूँ, कुछ थोड़े से बड़ा हाइट वाला जो थोड़ा सा हाइट वाला जो प्लांट्स है उसको मैं लगा लूँगी। तो कुछ अभी इस तरह का दिख रहा है दोस्तों मेरा जो सपनों का बगिया। अभी जब तैयार होगा तो फिर दिखे देखते हैं किस तरह का दिखता है, वो तो मुझे पता नहीं क्या कौन सा लुक सामने आएगा। तो अभी के लिए तो फ़िलहाल इतना ही, आज के लिए इतना ही। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thank you.